अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ urdu Grammar। जी बिल्कुल, देखिए हालांकि मैं आप लोगों को urdu Grammar को पढ़ा चुकी हूँ, लेकिन आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि urdu Grammar को पढ़ा दीजिए, तो मैं सोची क्यों ना आप लोगों को वो urdu Grammar के टॉपिक पढ़ाऊँ जो कि आप लोगों के एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को जितना भी urdu Grammar पढ़ाऊँगी वो सारा का सारा इंपॉर्टेंट है। आप चाहे टेंथ क्लास के स्टूडेंट हो, चाहे आप ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हो, आप चाहे कोई भी Competitive Exam की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, ये urdu Grammar के टॉपिक आप लोग के एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। सभी एग्जाम में ये urdu Grammar से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है और इसीलिए मैं आप लोगों को ये इंपॉर्टेंट समझते हुए urdu Grammar पढ़ा रही हूँ। ठीक है, और ख़ास तौर से इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के टेंथ और ट्वेल्थ एग्जाम में पूछा जाता है। तो जितने भी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं वो तो मतलब ध्यान से फोकस कर कर इस चीज़ को पढ़ेंगे। ठीक है, क्योंकि आप लोग के टेंथ और ट्वेल्थ क्लास में तो पूछना ही पूछना है। जितना भी मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगी ट्वेल्थ और टेंथ क्लास में पूछता है, तो आप लोग तो और फोकस करके पढ़िएगा और हर एक एक बात को मैं आप लोग को समझाऊंगी और आप लोग को ध्यान से सुनना है और समझना है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे Tense। जी बिल्कुल, Tense जिसको आप लोग पढ़े होंगे ज़रूर, हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़े होंगे। Present tense, past tense, future tense, ये सारी चीज़ें पढ़े होंगे ना। हिंदी में आप लोग काल पढ़े होंगे, Tense को हिंदी में बोला जाता है काल, भविष्य काल, भूतकाल और वर्तमान काल, ये सारी चीज़ें आप लोग Tense और काल हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़े होंगे। लेकिन क्या आप लोग कभी सोचे हैं कि Tense को उर्दू में क्या कहते हैं? ठीक है, तो Tense को उर्दू में कहते हैं ज़माना। किसी काम के वक्त को हम लोग Tense कहते हैं और उर्दू में ज़माना कहते हैं। आप कोई भी काम करते हैं तो वो काम आप लोग किसी ना किसी वक्त, किसी ना किसी समय में तो करते हैं, तो उसी समय को, उसी वक्त को हम लोग क्या कहते हैं? Tense कहते हैं और उर्दू में ज़माना कहते हैं। टाइम इज़ कॉल्ड Tense. ठीक है, टाइम इज़ कॉल्ड ज़माना। ठीक है, उर्दू में ज़माना। तो किसी भी वक्त को हम लोग क्या कहते हैं? Tense कहते हैं। अब समय यानी कि ज़माने, आप बोल सकते हैं Tense या फिर बोल सकते हैं काल। तो ज़माना या फिर Tense को तीन भागों में बांटा गया है, तीन टाइप होता है, यानी कि समय का तीन प्रकार, तीन टाइप। एक वैसा समय जो आप लोगों का बीत चुका है, और एक ऐसा समय जो अभी चल रहा है, करंटली वर्तमान में चल रहा है, और एक वैसा समय जो कि आने वाला है। ठीक है, तो ज़माने को, वक्त को तीन भागों में बांटा गया है। Tense को तीन, Tense के कितने प्रकार? तीन प्रकार। देखिए ज़माना या फिर Tense के तीन प्रकार मैं लिख दी हूँ, ज़माना माजी, ज़माना हाल, ज़माना मुस्तकबिल। ज़माना माजी को इंग्लिश में बोलते हैं पास्ट Tense, हिंदी में बोलते हैं भूतकाल। ज़माना हाल को इंग्लिश में बोलते हैं प्रेजेंट Tense और हिंदी में बोलते हैं वर्तमान काल। और ज़माना मुस्तकबिल को इंग्लिश में बोलते हैं फ्यूचर Tense और हिंदी में भविष्य काल। ठीक है, तो आप लोग जैसे पढ़े होंगे इंग्लिश में कि Tense के तीन टाइप, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, और हिंदी में भी पढ़े होंगे काल के तीन प्रकार, भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल। बिल्कुल उसी तरह ज़माना, उर्दू में भी ज़माना का तीन प्रकार होता है, ज़माना माजी, ज़माना हाल, ज़माना मुस्तकबिल। अब ज़रूर नहीं है कि आप ज़माना ज़माना लगाएंगे, सिर्फ आप ऐसे बोल सकते हैं माजी, हाल, मुस्तकबिल, ठीक है, इस तरह से भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो समय के कितने प्रकार हो गए, कितने टाइप हो गए? तीन, ज़माना माजी, ज़माना हाल और ज़माना मुस्तकबिल। ज़माना माजी वैसा समय, वैसा ज़माना जो बीत चुका हुआ है, the time that has passed, that has gone, that time is called past tense. यानी कि वैसा समय, वैसा ज़माना जो बीत चुका हो, उस ज़माने को, उस समय को बोला जाता है ज़माना माजी या फिर पास्ट Tense, वैसा समय जो बीत चुका हो। जैसे कि मैं एग्जांपल देकर आप लोगों को समझाऊं कि मैं ख़त लिखी, फिर मैं पढ़ चुकी हूँ, ठीक है, मैं ख़त लिखती थी, मैं रोती थी, ठीक है, और मैं पढ़ती थी, मैं पढ़ चुकी हूँ। तो इससे मालूम क्या चल रहा है कि मैं जो काम कर रही थी वो गुजरे हुए ज़माने में कर रही थी, यानी कि ये काम जो है मैं गुजरे हुए ज़माने में, पास्ट टाइम में की हूँ, ठीक है। तो आप वो जो गुजरा हुआ ज़माना है, टाइम जो बीत चुका है, उसको बोलेंगे ज़माना माजी, ना कि आप मेरे काम को बोलेंगे। जैसे कि मैं ख़त लिखती थी, तो इससे क्या मालूम चल रहा है कि मैं पास्ट टाइम में ख़त लिखती थी, गुजरे हुए ज़माने में ख़त लिखती थी, गुजरे हुए वक्त में ख़त लिखती थी, अभी नहीं लिखती हूँ। तो आप मेरे ख़त लिखने को ज़माना माजी नहीं बोलेंगे, आप उस समय को ज़माना माजी बोलेंगे जो समय बीत चुका है। पास्ट Tense उसको बोलेंगे जो समय बीत चुका है, मेरे ख़त लिखने को नहीं बोलेंगे। क्लियर हो गई बात? I think आप लोगों को समझ में आया। अब देखिए ज़माना हाल, वैसा ज़माना जो अभी करंटली चल रहा है, अभी जैसे कि मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, तो ये क्या है, मैं आप लोगों को पढ़ाने का काम कर रही हूँ, कब हो रहा है, अभी हाल प्रेजेंट में हो रहा है, ठीक है। तो इस इस वक्त को आप लोग बोलेंगे ज़माना हाल। अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ तो अभी करंटली ये काम हो रहा है, लगातार हो रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, ज़माना हाल। इस समय को बोलेंगे ज़माना हाल, ना कि मेरे आप पढ़ाने को बोलेंगे ज़माना हाल। जी नहीं, मैं इस समय को बोलेंगे, पढ़ाने के समय को बोलेंगे ज़माना हाल, ठीक है। मैं लिखती हूँ, मैं गाती हूँ, मैं पढ़ा रही हूँ, मैं खा रही हूँ, मैं पी रही हूँ, ये सब क्या है, इससे मालूम चल रहा है कि ये जो भी काम हो रहा है ये प्रेजेंट में हो रहा है, ठीक है। तो इसको आप उस समय को बोल देंगे ज़माना हाल, ठीक है। और बिल्कुल उसी तरह एक ज़माना मुस्तकबिल, वैसा ज़माना, वैसा वक्त जो अभी आने वाला है, ठीक है, उसको बोलते हैं ज़माना मुस्तकबिल। जैसे कि मैं खेलूँगी, मैं दौड़ूंगी, मैं हंसूंगी, मैं पढ़ाऊंगी, ये सब क्या है, इससे मालूम चल रहा है कि मैं आने वाले वक्त में ये काम करूंगी। तो उस आने वाले वक्त को, आने वाले समय को, टाइम को आप लोग बोलते हैं ज़माना मुस्तकबिल, फ्यूचर Tense, और हिंदी में बोलते हैं भविष्य काल। I think आप लोगों के माइंड में घुसा होगा और समझ में आया होगा, ठीक है। अब तो इतना बात क्लियर हो गया। अब आगे देखिए, यहाँ पर ज़रा फोकस कीजिए। यहाँ से तो क्वेश्चन ज़्यादातर टेंथ और ट्वेल्थ वाले एग्जाम में पूछता है, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम में यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन उठाता है। तो इसीलिए जितने भी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं यहाँ पर फोकस करें। देखिए आप लोग इंग्लिश में ज़रूर पढ़े होंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट पढ़े होंगे ना, किसे कहते हैं? काम करने वाले को सब्जेक्ट कहते हैं। जो काम करता है उसको क्या कहते हैं? सब्जेक्ट। शायद इसको हिंदी में बोलते हैं कर्ता, ठीक है। काम करने वाले को सब्जेक्ट या फिर कर्ता कहते हैं, ठीक है। और बिल्कुल उसी तरह आप Verb भी पढ़े होंगे इंग्लिश में। Verb काम करने को कहते हैं, काम को, जो भी आप काम करते हैं उस काम को बोला जाता है Verb. यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ, काम करने को क्या कहते हैं? Verb. और हिंदी में बोलते हैं क्रिया। और ऑब्जेक्ट होता है जिस पर काम का असर पड़े, ठीक है। बिल्कुल उसी तरह आप लोगों को उर्दू में होता है। जिस तरह यहाँ पर सब्जेक्ट काम करने वाले को कहते हैं, जो इंसान काम करते हैं उसको सब्जेक्ट कहते हैं, बिल्कुल उसी तरह उर्दू में फ़ाइल होता है। सब्जेक्ट को उर्दू में क्या कहते हैं? फ़ाइल, जो काम को करे, ठीक है। काम करने वाले को उर्दू में क्या कहते हैं? सब्जेक्ट को उर्दू में फ़ाइल। और उसी तरह Verb यानी कि काम को फ़ेल कहते हैं उर्दू में, ठीक है। कोई भी आप काम कर रहे हैं उस काम को क्या बोलेंगे? फ़ेल। और मफऊल कहते हैं ऑब्जेक्ट को जिस पर काम का असर पड़े। जैसे कि अब मैं आप लोगों को एग्जांपल देकर समझाती हूँ। मैं कलम से लिखती हूँ, ठीक है। अब इस सेंटेंस में मैं कलम से लिखती हूँ, इसमें कौन काम कर रहा है? तो मैं काम कर रही हूँ। का क्या काम कर रही हूँ? तो लिखने का काम कर रही हूँ। मैं कलम लिखती हूँ, इसमें कौन काम कर रहा है? मैं काम कर रही हूँ, तो मैं क्या हो गई? फ़ाइल, यानी कि सब्जेक्ट हो गई, ठीक है। मैं कलम से लिखती हूँ तो मैं क्या हो गई? फ़ाइल। और क्या कर रही हूँ मैं? तो लिखने का काम कर रही हूँ। कौन सी क्रिया कर रही हूँ? तो लिखने की। तो लिखना क्या हो गया? फ़ेल उर्दू में। और आ, किस पर असर पड़ रहा है? तो कलम पर असर पड़ रहा है, यानी कि मैं किस चीज़ से लिख रही हूँ? तो कलम से लिख रही हूँ ना, तो कलम क्या हो गया? मफऊल हो गया। इसी तरह से अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि नदीम आया, ठीक है, इसमें बताइए फ़ाइल कौन है, ठीक है। नदीम आया, इसमें फ़ाइल कौन है? अब आप लोग खुद से सोचिए और बताइए कि नदीम आया में फ़ाइल कौन है। फ़ाइल कहते हैं सब्जेक्ट को, जो काम को करता है। तो सेंटेंस दिया है नदीम आया, तो नदीम आया में फ़ाइल कौन है, सब्जेक्ट कौन है, कौन काम कर रहा है, आने का काम कौन कर रहा है? नदीम कह रहा कह, कर रहा है, ठीक है। तो नदीम क्या हो गया? फ़ाइल हो गया, ठीक है। नदीम आने का काम कर रहा है तो नदीम फ़ाइल हो गया। और Verb क्या है? आना Verb है, वो काम क्या कर रहा है? आने का काम कर रहा है, तो आना क्या हो गया? फ़ेल, ठीक है। अगर किसी चीज़ से आता, साइकिल से आता, नदीम साइकिल से आ रहा है तो साइकिल क्या हो जाता? मफूल हो जाता, सिंपल। तो इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछता है कि बताइए कि सली, सलीमा जो है वो सलीमा पढ़ती है, इसमें बताइए फ़ेल क्या है, यानी कि Verb क्या है, कौन सी क्रिया हो रही है, कौन सा काम हो रहा है। तो पढ़ने का काम हो रहा है, सलीमा क्या कर रही है? पढ़ रही है, तो फेल हो जाएगा आप लोगों का पढ़ना। इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, तो इसको आप लोगों को तो अभी के अभी पॉइंट आउट कर लेना है माइंड में, अभी के अभी आप लोगों को याद कर लेना है। यहाँ से आप लोगों को क्वेश्चन पूछता है। अब ज़रा हम लोग फ़ेल के बारे में समझ लेते हैं। फ़ेल यानी कि Verb. ज़माना के लिहाज से काम को, यहाँ पर फ़ेल का मतलब समझ जाइए, अब काम, काम करने को ही फ़ेल कहते हैं, काम को फ़ेल कहते हैं, ठीक है। तो ज़माना के लिहाज से यानी कि Tense, वक्त के लिहाज से जो फ़ेल होता है काम, वो तीन टाइप का होता है। एक वैसा काम जो पास्ट Tense में यानी कि गुजरे हुए ज़माने में किया जा चुका है तो उसको बोलेंगे Fail mazi. और एक वैसा काम, वैसा फ़ेल जो कि अभी किया जा रहा है, हाल में, प्रेजेंट में किया जा रहा है, तो उसको बोलेंगे Fail haal. और वैसा काम जो कि आप करेंगे, आने वाले ज़माने में करेंगे, तो उस काम को बोला जाएगा Fail mustaqbil, ठीक है। तो ज़माने के लिहाज से, Tense के लिहाज से आप लोगों का फ़ेल कितना प्रकार का हुआ, तो तीन टाइप, तीन किस्में हुई फ़ेल की, Fail mazi, Fail haal और Fail mustaqbil। Fail mazi जो वैसा काम, वैसा फ़ेल जो कि आप कर चुके हैं, ठीक है, वैसा काम जो कि आप गुजरे हुए ज़माने में कर चुके हैं। और Fail haal जो अभी आप काम कर रहे हैं उसको Fail haal. और Fail mustaqbil वैसा काम जो आप करेंगे आने वाले समय में, ठीक है। तो यहाँ तक तो आप लोगों को क्लियर हो गया। यहाँ तक पहले ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर मैं आप लोगों को फ़ेल की और भी किस्में हैं और भी टाइप है, मैं आप लोगों को समझाती हूँ। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब देखिए, अभी आप लोग जो है ज़माना यानी कि Tense के लिहाज से फ़ेल की तीन किस्में पढ़ें। एक Fail mazi था, एक Fail haal और एक Fail mustaqbil, ठीक है। तो वो ज़माने Tense के लिहाज से था। लेकिन अगर बात की जाए कि फ़ेल की टोटल कितने किस्में होती हैं, Verb यानी कि क्रिया, फ़ेल का टोटल कितना प्रकार होता है, तो वो टोटल होता है बारह। बारह किस्में होती है फ़ेल की, और जिसमें से ये दस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, और ये जो दोनों है ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, ये दस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और इसी में से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। Fail mazi तो मैं आप लोगों को बता ही दी, ठीक है। नदीम गया, फरीदा ख़त लिखती थी, इससे मालूम क्या चल रहा है, ये काम हो चुका है गुजरे हुए वक्त में, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का Fail mazi। तो इसी तरह से क्वेश्चन पूछ देता है, कोई सेंटेंस दे देगा, जैसे कि यही दे देगा नदीम गया, और पूछ देगा बताइए कौन सा फ़ेल है, और ऑप्शन में दे देगा Fail mazi, Fail haal, Fail mustaqbil और Fail Mozare. तो आप लोग को बताना पड़ेगा कि नदीम गया जो है ये कौन सा फ़ेल है, ठीक है। तो नदीम गया तो Fail mazi है ना, क्योंकि गुजरे हुए ज़माने में काम हो रहा है, तो जिस भी ऑप्शन में Fail mazi दिखाई दे आप लोग को धीरे से टिक कर देना है, ठीक है। और उसी तरह Fail haal है, शाहिद किताब पढ़ता है। Fail mustaqbil है, मैं आप लोग को बताई ही कि वैसा काम जो आने वाले समय में किया किया जाएगा उसको बोला जाता है Fail mustaqbil। जैसे कि रिजवान पटना जाएगा, तो रिजवान कब पटना जाएगा, तो आने वाले समय में पटना जाएगा, मुस्तकबिल में, भविष्य में। तो ये क्या हो गया, Fail mustaqbil। तो इस तरह से अगर क्वेश्चन पूछे तो आप लोग आंख बंद करके बेझिझक सही जवाब लगाइएगा। ये तीनों में तो आप लोग को कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब पढ़िए चौथा टाइप फ़ेल का, चौथा टाइप है Fail Mozare. क्या नाम है चार, चौथा टाइप का, चौथा किस्म का Fail Mozare। अब देखिए Fail Mozare वैसा फ़ेल, वैसा काम जिसमें आप लोग को हाल यानी कि प्रेजेंट और मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर दोनों की झलक दिखाई दे, वैसा काम जिसमें आप लोगों को प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों की झलक दिखाई दे उसको बोलते हैं हम Fail Mozare. जैसे कि हम लिखा है हम जाएं, तो हम जाए से आप लोगों को क्या लग रहा है कि हम अभी जाएं कि बाद में जाएं?
हम अभी जाएं कि आने वाले समय में जाएं, दोनों की झलक दिखाई दे रही है ना कि हम लोग अभी जाएं कि बाद में जाएं, ठीक है। तो दोनों तरह की झलक जब जिस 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 सेंटेंस में आप लोग को दिखाई दे उसको बोल देंगे Fail Mozare. हम जाएं तो ये क्या हो गया, Fail Mozare. वह लिखे, वो अभी लिखे कि बाद में लिखे, ठीक है। तो ये आप दोनों की झलक दिखाई दे रही है, प्रेजेंट की और फ्यूचर की, दोनों की झलक दिखाई दे रही है ना। तो इस तरह के सेंटेंस को आप लोग बोल देंगे Fail Mozare, ठीक है। आगे बढ़िए, आगे है Fail amr. क्या नाम है, Fail amr. अब देखिए Fail amr किसे कहते हैं, वैसा काम जिसमें हुक्म दिया गया हो, ठीक है। जैसे कि तुम ये पढ़ाई करो, तुम Gyapan academy को सब्सक्राइब करो भाई, तुम एक गिलास पानी लाओ, तुम पढ़ो, ठीक है। जिसमें हुक्म दिया जाए, ऑर्डर दिया जाए कि तुम ये काम करो, तो जिस जिस सेंटेंस में काम करने का ऑर्डर दिया जाए तो उस सेंटेंस को, उस काम को बोला जाता है Fail amr, ठीक है। आगे देखिए Fail nahi. Fail nahi इसका ये ऐसा फेल है, ऐसा काम है जिसमें मना किया जाए, रोका जाए कोई काम को करने से, तो उस तरह के सेंटेंस को, उस तरह के काम को बोला जाता है Fail nahi. जैसे कि तुम मत आ, तुम मत खाओ, ठीक है, तुम मत पढ़ो, तू वहाँ ना जा, ठीक है, ये काम तू मत कर, ठीक है। तो जिसमें आप लोगों को क्या किया जा रहा है, रोका जा रहा है वो किसी काम को करने से, तो उस तरह के फेल को, उस तरह की क्रिया को, Verb को हम लोग क्या कहते हैं, Fail nahi. और ये नाम से ही क्लियर है, Fail nahi यानी कि वैसा फेल जिसमें आप लोग को किसी भी काम को करने से रोका जाए, मना किया जाए, ठीक है, नहीं करने दिया जाए, उस तरह के फेल को Fail nahi कहते हैं, सिंपल। आगे देखिए Fail Lazim. Fail Lazim वैसा फेल होता है जो सिर्फ सब्जेक्ट को कुछ मांगता है कि सब्जेक्ट रहना चाहिए। जैसे कि मैं बोल दूँ हंसा, तो आप लोग के दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा ना कि कौन हंसा भाई, कौन हंसा, तो मैं बोलूँ कि नदीम हंसा, ठीक है। तो अब ये नदीम क्या है, फाइल है जो कि हंसने का काम कर रहा है, यानी कि सब्जेक्ट है नदीम। तो ये ऐसे वर्ड होते हैं, ऐसे Verb होते हैं, हंसा, दौड़ा, आया, इस तरह के ऐसे Verb होते हैं जो क्या करते हैं, सिर्फ फाइल यानी कि सब्जेक्ट को ढूंढते हैं। दौड़ा, मैं बोल दी दौड़ा, तो कौन दौड़ा, क्वेश्चन आ रहा है ना, तो कौन दौड़ना, को, कौन दौड़ा, सब्जेक्ट तो होना चाहिए कि कौन दौड़ा, तो घोड़ा दौड़ा, तो घोड़ा क्या हो गया, सब्जेक्ट, फाइल हो गया। तो इस तरह के सेंटेंस जो होते हैं ना, वो फाइल को ढूंढते हैं। वह मैं बोल दी कि गया, तो कौन गया, तो वो नदीम गया, ठीक है। तो नदीम क्या हो गया, फाइल, सब्जेक्ट। तो इस तरह के Verb जो होते हैं क्रिया, वो फाइल को, सब्जेक्ट को ढूंढते हैं, और इस तरह के Verb को हम लोग बोलते हैं Fail Lazim. आगे देखिए Fail मुतादी। Fail मुतादी जो है ना, इसमें इस तरह के Verb में आप लोग दोनों देखेंगे, ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट, फाइल और मफऊल, दोनों देखें देखने को मिलेगा। जैसे कि उस्ताद ने सबक पढ़ाया, ठीक है, टीचर ने सबक लेसन को पढ़ाया, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, देखिए सब्जेक्ट भी है जो कि काम कर रहा है, यानी कि उस्ताद, टीचर जो है वो सब्जेक्ट है, काम कर रहे हैं पढ़ाने का, तो सब्जेक्ट हो गए टीचर, और कौन सा काम कर रहे हैं? तो पढ़ाने का काम कर रहे हैं, तो ये Verb हो गया। और ऑब्जेक्ट क्या पढ़ा रहे हैं? तो सबक को पढ़ा रहे हैं, तो ऑब्जेक्ट यानी कि मफूल क्या हो गया? सबक। तो ये इस तरह का सेंटेंस है जिसमें आप लोग को सब्जेक्ट भी दिखाई दे रहा है और ऑब्जेक्ट भी दिखाई दे रहा है, यानी कि फाइल भी दिखाई दे रहा है और मफूल भी दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इस तरह के सेंटेंस को आप लोग बोलेंगे फेल मुतादी। इस तरह के Verb को, इस तरह के फेल को बोलेंगे फेल मुतादी। मैं कलम से ख़त लिखी, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को क्या दिखाई, क्या समझ में आ रहा है कि मैं जो हूँ कलम से, मैं क्या हो गई, फाइल यानी कि सब्जेक्ट हो गई। और किस चीज़ से खत लिख, मतलब ख़त लिखी, तो कलम से ख़त लिखी, तो कलम क्या हो गया, मफऊल हो गया। मैं कलम से ख़त लिखी, इसमें आप लोगों को सब्जेक्ट भी दिख रहा है मैं, और आप लोगों को ऑब्जेक्ट भी यानी कि मफऊल भी दिख रहा है कलम, यानी कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों दिखाई दे, उस तरह के आप लोगों को फेल को कहते हैं फेल मुतादी, ठीक है। आगे देखिए फेल मारूफ, ठीक है। फेल मारूफ वैसा होता है जिसमें आप लोग को फाइल डायरेक्ट दिखाई दे, फाइल यानी कि सब्जेक्ट, वह खेलेगा, नदीम पढ़ता है, इसमें आप लोगों को क्या दिखाई दे रहा है, वह खेलेगा, फाइल दिखाई दे रहा है। कौन खेलने का काम कर रहा है, तो वह खेलने का काम कर रहा है, तो वह क्या हो गया, सब्जेक्ट। नदीम पढ़ता है, ठीक है, कौन पढ़ता है, तो नदीम पढ़ता है, ये नदीम क्या हो गया, सब्जेक्ट, ठीक है। तो इस इसमें क्या है, आप लोगों को सब्जेक्ट मालूम है, तो जिस सेंटेंस में, जिस Verb में आप लोगों को सब्जेक्ट मालूम रहता है कि कौन ये काम कर रहा है, उस तरह के फेल को हम लोग बोलते हैं फेल मारूफ। आगे देखिए दस नंबर है फेल मजहूल। फेल मजहूल वैसा फेल होता है, वैसा काम होता है जिसमें आप लोगों को फाइल मालूम ना हो, यानी कि सब्जेक्ट काम करने वाला इंसान मालूम ना हो कि कौन काम कर रहा है। जैसे कि ख़त लिखा गया, इसमें आप लोगों को मालूम चल रहा है कि कौन ख़त लिखा, सिर्फ यहाँ पर लिखा गया है ख़त लिखा गया, ठीक है। अब ये कौन ख़त लिखा आप लोगों को मालूम नहीं है, सब्जेक्ट मालूम नहीं है, तो इस तरह के फेल को, इस तरह के सेंटेंस को आप बोलेंगे फेल मजहूल, जिसमें आप लोगों को फाइल यानी कि काम करने वाला मालूम ना हो, ठीक है। आगे देखिए ग्यारह नंबर है फेल ताम। असलम ने ख़त लिखा, देखिए ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। फेल ताम मतलब Fail Lazim, Fail Lazim और फेल मुतादी की तरह होता है। हंसा और उस्ताद ने सबक पढ़ा, इसी तरह ये दोनों चीज़ आप लोगों को जिस फेल में, जिस क्रिया में देखने को मिलेगा उसको बोल देंगे फेल ताम, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता है। आगे देखिए ट्वेल्व नंबर है फेल नाकिस। फेल नाकिस उस फेल को कहते हैं, उस क्रिया को कहते हैं जिसमें आप लोगों को एडजेक्टिव यानी कि विशेषण दिखाई दे। मतलब फेल नाकिस में आप लोगों को सब्जेक्ट, काम करने वाला जो इंसान है उसकी क्वालिटी मालूम चल जाती है कि वो अच्छा है कि बुरा है। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, नदीम नेक है, नदीम इसमें क्या है, सब्जेक्ट है, और इस जो काम करने वाला नदीम यानी कि सब्जेक्ट है, इसकी क्वालिटी यहाँ पर बताई गई है कि वो नेक है। मतलब यहाँ पर आप लोगों की नदीम की क्वालिटी, उसकी खसूसियत बताई गई है कि वो अच्छा है कि बुरा है। तो जिस सेंटेंस में आप लोगों को क्वालिटी मालूम चले, विशेषण मालूम चले कि वो सब्जेक्ट है वो कैसा है, उसकी क्वालिटी कैसी है, तो उस तरह के सेंटेंस को आप लोग बोल देंगे फेल नाकिस, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का टोटल ट्वेल्व किस्म, ट्वेल्व टाइप आप लोगों के फेल का, ठीक है। तो ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो ये मैं आप लोगों को बता दी urdu Grammar का मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आप लोगों के एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, ठीक है। ये जितना भी मैं आप लोगों को किस्म बताई ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये जो Fail mazi है इसके भी छः किस्में होती है, छः टाइप होता है और उसमें से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो उसको भी मैं आप लोगों को पढ़ा दूँगी। पहले यहाँ तक मैं जितना भी पढ़ाई हूँ इस पर पहले आप लोग पकड़ बना दीजिए, हर एक एक पॉइंट को आप लोग याद कर लीजिए ताकि एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछे तो आप लोग गलत लगा करना है, एकदम सही सही सटीक लगा कर आइएगा, ठीक है। तो चलिए, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।